सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ, जिनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम है नेहा शर्मा। ये प्रत्येक दिन मुझसे मेरा हाल पूछती हैं, पंडित जी कैसे हो, घर में सब लोग कैसे हैं? मैं ठीक हूँ और बहुत अच्छा हूँ। आप लोगों का स्नेह है, मिल रहा है, ऐसे ही रहिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहें और निरंतर विकास के पथ पे अपने आप को अग्रसारित करते रहिए। ये कुंडली जो मैं आपके सामने आपकी ही कुंडली पढ़ रहा हूं, डेट ऑफ बर्थ 19 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे, दो बजे, दो बजे आपने लिखा है, सिंगरौली मध्य प्रदेश। इस आधार पर वृषभ लग्न की कुंडली, लग्न में सुंदर होने का प्रभाव और चंद्रमा दो शुभ ग्रह केंद्र में, और ये दोनों एक दूसरे से केंद्र में, दाम्पत्य बेहतर, सुखी, और अगर नौकरी न भी लगे तो भी व्यक्ति का जीवन सुखमय ही चलता है। अब ये ना कहना कि नौकरी ना लगे, आपका सवाल यही है नौकरी रेलवे में लगेगी कि नहीं लगेगी। अब एक गौर करिए, शनि जो है वो भाग्य के और दशम के अधिपति होकर के यहां बैठे हैं। ये शत्रुवत है, बहुत अच्छे नहीं है, सामान्य है, क्योंकि जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का अधिपति उनसे निकट बैठा है तो सामान्य हो जाएंगे। लेकिन भाग्य के अधिपति होकर के लाभ में बैठ करके पंचम को देख रहे हैं, राहु और शनि का प्रभाव है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति कई बार असंतोषी या असंतोष की स्थिति में चला जाता है। वो क्यों? क्योंकि जन्म कुंडली में मंगल यहां बैठे हैं, वो कई बार धन के आने की समस्या पैदा करते हैं। ये मित्र की राशि में बैठे हैं, यहां भी मित्र की दृष्टि से देखेंगे, पर फिर भी ये दोनों भावों को वो कमजोर करेंगे। क्यों? क्योंकि वो इस कुंडली के लिए बहुत अच्छे नहीं होते हैं। बारहवें और सातवें के अधिपति होते हैं। सातवें के अधिपति होकर के द्वितीय में बैठे, कुंडली मिला करके विवाह करिएगा तो ज्यादा अच्छी बात होगी, पर आपका दाम्पत्य कभी भी खराब नहीं है। द्वितीय भाव में बैठे मंगल कभी-कभी मांगलिक दोष पैदा करते हैं, लेकिन उस मंगल के ऊपर किसी भी पापग्रह का कोई असर, कोई असर नहीं है और गुरु उसे देख रहे हैं तो ये ठीक है। इस कुंडली में, अ, भौतिकीय सुख संसाधन की कमी नहीं है। पिता के तरफ से कभी-कभी, अ, जल्दबाजी की स्थिति होती है, जल्दी करो, तुम्हारे पास वक्त की कमी है, नहीं तो विवाह कर दूंगा, ये प-, भाव पैदा होता है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ के अधिपति जो हैं या यहाँ के अधिपति शनि, वो लग्न बारहवें भाव में बैठकर, एकादशवें भाव में बैठकर के लग्न को देख रहे हैं। आपके ऊपर आपके पिता के जल्दबाजी या कई बार वो थोड़े से तुष्टीकरण की नीति से आपको प्रभावित करते हैं। जल्दी कर लो, विवाह भी करना है, ये काम भी करना है, या कई बार आपके पीछे जब पैसे भी खर्च होंगे, हालांकि ये बात कई बार सही नहीं होती, पर फिर भी कई बार आपको खुद के ही पैरों पर खड़ा होने का एक भाव जागृत करना पड़ता है कि नहीं, मुझे खुद से ही कुछ करना चाहिए। ये बात दिखती है। शनि का प्रभाव लग्न पे और शुक्र उनके मित्र हैं, शुक्र लग्न में बैठे हैं, ये बेहतर है और इसमें कोई संदेह की बात नहीं है। ये आपको हमेशा फला और फुला हुआ ही रखेगा। यहां पे अगर मैं सूर्य की बात करता हूं तो सूर्य बुध के साथ व्यक्ति को पराक्रमी बहुत बेहतर बना देता है।
लेकिन चूंकि यहां बुध और सूर्य का एक साथ प्रभाव और जन्म कुंडली में यहां के प्रभाव से युक्त होकर के धार्मिक होने का प्रभाव कई बार दिख रहा है। क्यों? क्योंकि विदेश भाव के अधिपति होकर के धन में बैठे हैं, तो जहां धन लाने में संसाधन जो पैसे का आता है वो देर से आता है, मेहनत तीव्र करनी पड़ती है और कई बार मेहनत करने के बाद, लेकिन व्यक्ति की कुंडली में मैं धर्म का क्षेत्र दो तरीके से अच्छा देख रहा हूं। अष्टम के अधिपति होकर के अष्टम में बैठे हैं, व्यक्ति जितना पुण्य करेगा, मैंने कार्यक्रम बनाई थी कि अष्टम का अधिपति होकर के अगर कोई शुभग्रह अष्टम में बैठा तो व्यक्ति जितना पुण्य कर्म करेगा उसका संपूर्ण फल उसको मिल जाता है। तो आप अगर कोई व्रत और उपवास करोगे तो उसका संपूर्ण फल आपको हमेशा मिलता रहेगा। मंगल की आठवीं उच्च की दृष्टि यहां है, गौर करिए, मंगल की चौथी यहां थोड़े कमजोर, क्योंकि यहां पहले से राहु है, तो कई बार व्यक्ति को पिता से और माता से या कई बार प्रेम की स्थिति, हालांकि माता से संबंध बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है, क्योंकि यहाँ का अधिपति पीछे है तो थोड़े से स्वास्थ्य में कमजोरी भी बनती है। लेकिन मंगल की सातवीं दृष्टि यहाँ आयु दे, गुप्त धन से और कई बार कई तरीके से व्यक्ति को धन भी मिल जाता है और अनायास वो कई बार चिंताओं में ग्रसित भी रहता है, पर उसके पास इतनी क्षमता होती है कि वो अपने आप को किसी भी तरीके से मेंटेन कर लेता है और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति वो किसी न किसी तरीके से कर ही लेता है और करवा ही लेता है। ये व्यक्ति सुंदर है, ये व्यक्ति शालीन है, ये व्यक्ति प्रेमी है, ये व्यक्ति भौतिकीय सुखों के पीछे भागने वाला है, ये व्यक्ति अपने मन में किसी भी बात को रखने वाला नहीं है, ये व्यक्ति प्रेमी किस्म का है, क्योंकि शुक्र और चंद्रमा केंद्र में, शुक्र चंद्रमा केंद्र में होते हैं तो व्यक्ति तल्लीन होकर के और पूरे ही हृदयंगम होकर के, हृदय से युक्त होकर के प्रेम करेगा किसी भी चीज से, चाहे वो नौकरी की बात हो, चाहे पिता से प्रेम की बात हो, चाहे कुटुंबजन का। अब यहां पे भाइयों का सहयोग मिलता रहता है, संपूर्ण प्रेम भाइयों का हमेशा प्रेम बना रहेगा और उनके साथ संबंध भी अच्छे रहेंगे। नौकरी की स्थिति मेहनत करने के बाद, और जब तक आप संपूर्ण उसके साथ न्याय नहीं करोगे तब तक ये मशक्कत करवाएगी। पर एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं, इस कुंडली पे मैं भरोसा कर सकता हूं एक ज्योतिषी होने के नाते, और वो इसलिए क्योंकि ये कुंडली वर्गोत्तम लग्न की है और मैंने जितनी भी कुंडलियां अभी तक वर्गोत्तम लग्न की देखी है उसको असफल कभी नहीं देखा है। पक्की बात है। आपके पास है आपका व्यक्तित्व, आपका आचरण, आपका बुद्धिमान होना, आपका प्रभावित करना, आपकी बुद्धिमत्ता, आपका तार्किक होना, लोगों को समझाने की शैली, लोगों से बात करने का और प्रभाव में विकसित होना। मंगल का द्वितीय भाव में विवाह में विलंब हो सकता है। वक्त को होने पे, वक्त के पूरे हो जाने पे विवाह में विलंब मत करिएगा। गुरु और मंगल का प्रभाव है, दाम्पत्य कभी भी खराब नहीं है, क्योंकि नवमांश कुंडली में भी शनि अगर यहां बैठे हैं, हाँ यहां पे थोड़ी सी स्थिति है जहां व्यक्ति के पति को थोड़ा सांवला और नौकरी सरकारी करने वाला और साथ ही साथ यहां का अधिपति मंगल पीछे गया है, आर्थिक तंगी कभी भी ना हो, गारंटी है। और यहां पे बुध बैठे हैं साथ में, तो व्यक्ति कई बार क्लरिकल जॉब वाले से विवाह कर बैठता है, या कई बार व्यक्ति जो होता है वो शिक्षक से भी विवाह की संभावना बन जाती है। आपकी कुंडली में यहाँ गुरु बैठे हैं अकेले, विवाह मिला करके कर लेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, नहीं तो संतान कई बार कष्ट से भी मिलती है। यहाँ पे बुध की स्थिति है और जन्म कुंडली में जाकर के वो बुध कहाँ बैठे, आगे, ये ठीक है।
सूर्य शुक्र यहाँ बैठे, अब सूर्य जो होते हैं वो जन्म कुंडली में यहाँ भी पीछे गए और यहाँ भी पीछे गए, मतलब क्या है, माता के स्वास्थ्य को लेकर के कभी भी चरमराहट मत रखिएगा, उसको लेकर के हमेशा ही पॉजिटिव रहिएगा। सूर्य और बुध का प्रभाव आपको तीव्र बुद्धि का, आपका कम्युनिकेशन स्किल बेटर है, आपके प्रभाव की स्थिति बेटर है, आप अपने भाइयों के साथ संबंध अच्छे रखोगे, अपने छोटे बड़े कुटुंबजन के साथ। कई बार आपको अपने जन्म स्थान से दूर रहना पड़ता है, वास करना पड़ता है। चंद्रमा है माता का स्नेह और संपूर्ण भौतिकीय सुख संसाधन की कभी भी कमी नहीं है। लाभ और भाग्य के अधिपति, भाग्य और नवम के, दशम के अधिपति लाभ में बैठ करके पंचम को देख रहे हैं, ये अच्छी बात है। शुक्र लग्न में मालव्य योग का निर्माण और जन्म कुंडली के नवमांश चार्ट में ये शुक्र जो हैं वो जन्म कुंडली में सम संख्या की राशि में चंद्रमा से उनको कोई बल तो नहीं मिल रहा है, लेकिन एक बात है कि चंद्रमा और राहु यहाँ हैं, कभी-कभी चुप्पी हो जाती है दाम्पत्य में, तो इस वजह से संपूर्ण तरीके से उसको आप नरिश करने का प्रयास करना, अपने आप को मेहनत में जोड़ करके आप रखोगे और कभी भी आपका चंद्रमा ठीक है। और आपकी कुंडली में वो अगर मैं देख रहा हूं तो किसी भी तरीके से उसकी स्थिति शुक्ल पक्ष के चतुर-, चतुर्थी तिथि की है, तो शुक्ल पक्ष के चतुर्थी तिथि के जो चंद्रमा तृतीया तिथि की है और गुरुवार को आप जन्मे हो, गुरुवत हो, बहुत बढ़िया है। और शुक्ल पक्ष के तृतीया तिथि के चंद्रमा होते हैं पापक, अगर वो पापक ग्रह होकर के केंद्र में बैठेंगे और होते नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं तो माता को शीत जनित बीमारी और सर्दी खांसी जुकाम आदि की समस्या, और कई बार त्रिक भाव के अधिपति अपने भाव से आगे बढ़े हैं, माता पराक्रमी और भाग्यशाली होती है। ये व्यक्ति भाग्यशाली है, माता भी हैं और ये भी है, क्योंकि मंगल यहां उच्च की दृष्टि से सूर्य और बुध का प्रभाव, गुरु मंगल को देख रहे हैं। कौन है वो? मंगल आपकी कुंडली के बारहवें भाव के। विदेश जाइए, बाहर के लोगों से संपर्क अच्छा हो, धन की स्थिति यहां बनती है, पर यहां पे थोड़े कमजोर होंगे क्योंकि वो मिथुन राशि को देख रहे हैं, तो हेय और तुच्छ देख लेते हैं, इस वजह से थोड़े से भाग्य में कभी-कभी गुरु की दशा में भाग्य का लाभ थोड़ा कमजोर मिलता है। मंगल की दशा में भाग्य का लाभ मिल जाता है, सूर्य की दशा में व्यक्ति को भाग्य का लाभ मिल जाएगा, बुध की दशा में व्यक्ति को भाग्य का लाभ मिल जाए। इस कुंडली में मंगल अष्टम भाव को देख रहे हैं, आयु है, गुरु अष्टम में बैठे हैं, आयु है, और व्यक्ति के पास पैतृक संपत्ति का भाव भी है। मंगल द्वितीय भाव में बैठ करके आपकी कुंडली में जहां आपको थोड़े से क्लियर बोलने वाले, एकदम बेबाक और बेबाक राय रखने वाले बना देते हैं, पर व्यक्ति खुद के बल पे ही जल्दी खड़ा होना चाहता है, इसकी बड़ी तीव्रता है, क्योंकि मंगल की स्थिति सफलता पाने की है। गौर करिए, मंगल की चौथी दृष्टि यहां है जो बुध है, व्यक्ति कभी भी इंतजार करना बड़ा मुनासिब नहीं लगता है, उसको लगता है जल्दी हो जाए। सरकारी नौकरी का कारक ग्रह आपकी कुंडली में लग्न को देख रहा है, यह अच्छी स्थिति है। और सूर्य और शनि का संबंध बड़ा अच्छा है। सूर्य और गुरु का संबंध कमजोर हो रहा है, गुरु और चंद्रमा का संबंध बहुत अच्छा है, ये ठीक है, चंद्रमा के पास गुरु का बल है। मंगल और चंद्रमा का संबंध आपकी कुंडली में तृतीय एकादशवें का है, यह आपको संपूर्ण तरीके से मेहनत के परिणाम को हाँ में भरने वाला ही देता है। आपकी कुंडली में अभी दशा सूर्य की चल रही है, सुख की स्थिति है, विवाह की स्थिति भी है, इसी में आपको लड़का भी देखना है। अगर किसी भी जातक से आप विवाह करना चाहते हो, अगर वो सिंह राशि का हो, सिंह लग्न का हो, वृषभ राशि का हो, वृषभ लग्न का हो, और साथ ही साथ मकर राशि का हो या मकर लग्न का हो, दिशाओं में अगर बात करता हूं तो उत्तर दिशा की तरफ बढ़िए, आपका विवाह उधर से अगर। अब यहां पे और भी एक बात है, मैंने जो जो राशियां कही हैं अगर वो उस राशि के जातक ना मिले तो ऐसा नहीं है कि आप उसी से विवाह करो, नहीं, आप किसी से भी विवाह कर सकते हो, लेकिन अगर ये मिले तो ज्यादा अच्छी होगी। और दूसरी बात कि अगर आप श्रेष्ठतया और श्रेष्ठतम विवाह करना चाहते हो तो इन लड़कों को चुन लेना, और दूसरे अगर वो ना मिले तो जिससे भी कुंडली मिल जाए विवाह कर लेना। उत्तर समझ में आ गया, संतुष्टि हो गई। अब क्या बताऊं, आप भाग्य से युक्त हो और ठीक है, चीजें कमजोर नहीं है। अब नमस्कार करता हूं, जो पूछना होगा पूछ लीजिएगा।